Hello viewers, unboxing India में आप सबका स्वागत है और मैं हूं इमरान। आज मेरे पास यहाँ पे जो स्मार्टफोन है वो है Vivo Y20G smartphone. जी हाँ, ये जो स्मार्टफोन है ये काफ़ी बढ़िया स्पेसिफिकेशंस के साथ में आता है। डिवाइस का जो प्राइस है वो twelve thousand nine hundred ninety और रुपीस यानी ऑलमोस्ट थर्टीन थाउजेंड का डिवाइस है। तो थर्टीन थाउजेंड में क्या आपको Vivo Y20G smartphone लेना चाहिए या नहीं, क्या कुछ बढ़िया स्पेसिफिकेशंस वीवो ने इस डिवाइस में दिया है जिसके कारण ये स्मार्टफोन लेना चाहिए आपको, इन सभी चीज़ों को इस वीडियो में बताएंगे। साथ ही साथ इसी डिवाइस का रिव्यू करेंगे, Unboxing करेंगे। तो इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा। चैनल पे नया है और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, नीचे दिए गए रेड बटन को क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को जरूर दबाना ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। बॉक्स कुछ इस तरीके से Vivo Y20G का नजर आता है। लिखा गया है four G B RAM and sixty four G B ROM. यहाँ पे देख सकते हो वीवो का ब्रांडिंग भी नजर आ रहा है। चारों तरफ यहाँ पे वीवो का ब्रांडिंग है और डिवाइस के पीछे में, बॉक्स के पीछे मेंशन किया गया है डिवाइस के बारे में। G eighty gaming processor, five thousand milli ampere का battery, eighteen watt fast charging support और इसके अलावा side mounted fingerprint scanner, four G B RAM, चौंसठ जी बी इंटरनल स्टोरेज तेरह हज़ार में और इसके अलावा six G B RAM, one twenty eight G B internal storage पंद्रह हज़ार में मिलता है। तो यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे जो जी एट्टी प्रोसेसर इस डिवाइस में दिया गया है, प्राइस रेंज के हिसाब से एक बढ़िया प्रोसेसर दिया गया है, काफ़ी बढ़िया है गेमिंग के मामले में। इसके अलावा यहाँ पे एक बढ़िया बैटरी बैकअप भी देखने को मिलेगा। अब चलिए सबसे पहले इस डिवाइस को हम Unboxing कर लेते हैं। और गाइस जैसे ही Unboxing करते हैं कुछ इस तरीके से यहाँ पे एक सेक्शन देखने को मिल जाता है। इस सेक्शन में क्या कुछ है यहाँ पे देख सकते हो, सिम इजेक्टर टूल, इसके अलावा कुछ डॉक्यूमेंटेशन और यहाँ पे एक ट्रांसपेरेंट बढ़िया सा केस कवर है, सिलिकॉन का दिया गया है। और ये रहा device Vivo Y20G obsidian black colour में। इसके अलावा प्यूरिस्ट ब्लू कलर में भी ये डिवाइस मार्केट में अवेलेबल है। बाकी कंटेंट्स देखा जाए तो यहाँ पे एक एडोप्टर दिया गया है। इसके जो आउटपुट है वो nine volt and two ampere यानी एटीन वोल्ट फास्ट चार्जर यहाँ पे दिया गया है। और यहाँ पे ये माइक्रो यूएसबी केबल दिया गया है। थोड़ा सा यहाँ पे कमी मुझे नजर आता है क्योंकि टाइप सी कम से कम होना चाहिए था, क्योंकि तेरह हज़ार का डिवाइस है तो टाइप सी पोर्ट तो डेफिनेटली केबल बनता है। और चलिए फिलहाल इस प्रोटेक्शन से इस डिवाइस को निकालते हैं और देख सकते हो कुछ इस तरीके से लुक्स एंड डिजाइन के साथ ऑब्सिडियन ब्लैक कलर में Vivo Y20G नजर आ रहा है। काफी बढ़िया लुक्स है, शानदार लुक्स है। बैक में यहाँ पे ट्रिपल रियर कैमरा लगाया गया है। कैमरा के बारे में भी मैं इस डिवाइस में इस वीडियो में कवर करने की कोशिश करूंगा। और साथ ही साथ यहाँ पे वीवो का ब्रांडिंग भी नजर आ रहा है। ग्लोसीनेस डिजाइन दिया गया है बैक बॉडी में, लेकिन जो बैक बॉडी है वो पॉलीकार्बोनेट का है, याद रखिएगा। लेकिन ग्लोसीनेस डिजाइन मिलता है, काफी बढ़िया डिजाइन है और काफी आकर्षक लुक्स है डेफिनेटली ऑब्सिडियन ब्लैक कलर में इस डिवाइस का। और इस साइड से देखा जाए तो यहाँ पे वॉल्यूम रॉकर और पावर बटन और फिंगरप्रिंट स्कैनर, यानी ये जो स्मार्टफोन है ये फिंगरप्रिंट स्कैनर जो दिया गया है, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया है, जो काफी अच्छी बात है। नीचे की तरफ speaker grill, type C port नहीं है, माइक्रो यूएसबी पोर्ट है, माइक्रोफोन दिया गया है और साथ ही साथ three point five M M audio jack. इसके अलावा यहाँ पे सिम ट्रे नजर आता है, ट्रिपल स्लॉट के साथ ये सिम ट्रे आता है और ऊपर की तरफ कुछ भी नहीं है, नीट एंड क्लीन है।
तो ओवरऑल vivo Y20G जो स्मार्टफोन है, लुक्स डिज़ाइन बिल्ड क्वालिटी के मामले में शानदार स्मार्टफोन है, बहुत ही मुझे पसंद आया है और वीवो की तरफ से एक अच्छा डिज़ाइन के साथ ये स्मार्टफोन नजर आ रहा है। तो थर्टीन थाउजेंड के डिवाइस के हिसाब से डेफिनेटली काफ़ी अच्छा लुक्स के साथ vivo Y20G आता है और आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद भी आएगा। अब चलिए डिवाइस को ऑन कर लेते हैं। यहाँ पे देख सकते हो vivo Y20G smartphone का डिस्प्ले कुछ इस तरीके से नज़र आता है। काफ़ी बढ़िया स्क्रीन दिया गया है, कलर वगैरह डिस्प्ले का काफ़ी बढ़िया देखने को मिल रहा है। सिक्स पॉइंट फाइव इंचेस का ये स्क्रीन है और डिवाइस का जो यहाँ पे रेजोल्यूशन है सेवन ट्वेंटी इंटू सिक्सटीन हंड्रेड का पिक्सल्स के साथ में एच डी प्लस रेजोल्यूशन दिया गया है और क्वालिटी डेफिनेटली काफ़ी बढ़िया है। Full H D plus screen होता तो डेफिनेटली और ज़्यादा इस डिवाइस का डिस्प्ले होता, लेकिन यहाँ पे एच डी प्लस स्क्रीन दिया गया। थोड़ा सा यहाँ पे कमी नजर आता है, वाटर ड्रॉप स्क्रीन है और यहाँ पे एक्सपीरियंस अच्छा खासा देखने को मिल जाएगा। वीडियोस वगैरह देखते हो, गेमिंग करते हो तो कहीं ना कहीं एक अच्छा एक्सपीरियंस रहेगा vivo Y20G के डिस्प्ले के संग। डिवाइस के परफॉर्मेंस के बारे में बताऊं तो इस डिवाइस में फोर जी बी रैम दिया गया है, sixty four G B internal storage यानी RAM and ROM management thirteen thousand के डिवाइस के हिसाब से काफ़ी अच्छा दिया गया है। और यहाँ पे जो प्रोसेसर दिया गया है टू गीगाहर्ट्ज क्लॉक स्पीड के साथ में ऑक्टा कोर प्रोसेसर दिया गया है। ये गेमिंग चिपसेट है, जो यहाँ पे प्रोसेसर दिया गया है गेमिंग के मामले में काफ़ी ज़बरदस्त रहेगा, क्योंकि यहाँ पे मीडियाटेक के लिए जी एट्टी का प्रोसेसर दिया गया है। जो प्रोसेसर है वो गेमिंग के लिए काफ़ी ज़बरदस्त है, काफ़ी फास्ट डिवाइस को रखेगा मीडियाटेक के लिए जी एट्टी। इसके अलावा यहाँ पे एंड्रॉइड वर्जन लेटेस्ट मिलता है एंड्रॉइड इलेवन और फनटच ऑपरेटिंग सिस्टम जो यहाँ पे वीवो की तरफ से दिया गया है वो भी यहाँ पे इलेवन दिया गया है, यानी यूज़र इंटरफेस वगैरह काफ़ी बेहतरीन देखने को मिल रहा है। और यहाँ पे जो एक्सपीरियंस रहेगा आप वीवो का फनटच ऑपरेटिंग सिस्टम में वो कहीं ना कहीं एक अच्छा एक्सपीरियंस रहेगा और डिवाइस काफ़ी फास्ट होगा अगर गेमिंग करते हो या फिर आप यहाँ पे कोई भी हैवी वर्किंग करते हो इस डिवाइस के संग, तो एक बढ़िया परफॉर्मेंस ओवरऑल इस डिवाइस में देखने को मिल जाएगा। और डिवाइस की यहाँ पे बैटरी के बारे में बताओ तो इस डिवाइस में दिया गया है फाइव थाउजेंड मिली एम्पियर का बैटरी, यानी बैटरी बैकअप भी काफ़ी ज़बरदस्त डिवाइस में रहने वाला है, क्योंकि फाइव थाउजेंड मिली एम्पियर का बैटरी का जो बैटरी लाइफ होगा वो कहीं ना कहीं बेटर मिलेगा। और इसके अलावा यहाँ पे I P S L C D है तो ज़्यादा यहाँ पे बैटरी भी नहीं जाएगा, तो यहाँ पे एक बेनिफिट्स भी मिल जाता है। और साथ में यहाँ पे एट्टीन वोट फास्टिंग सपोर्ट दिया गया है, तेज़ी तरीके से आप अपने डिवाइस को चार्ज भी कर पाओगे। लेकिन यहाँ पे टाइप सी पोर्ट नहीं है, माइक्रो यूएसबी पोर्ट दिया गया है, थोड़ा सा यहाँ पे मुझे दिक्कत लगा। और डिवाइस में फिंगरप्रिंट स्कैनर साइड माउंटेड मिलता है, इसके अलावा फेस अनलॉक का भी ऑप्शन अवेलेबल है। चलिए सेट करते हैं और देखते हैं किस तरीके से परफॉर्म करता है। और फिंगरप्रिंट स्कैनर फेस अनलॉक यहाँ पे हमने सेट कर दिया है और काफ़ी बढ़िया तरीके से डिवाइस को अनलॉक करता है। जो फिंगरप्रिंट स्कैनर है काफ़ी फास्ट है और एक्यूरेट है, यहाँ पे देख सकते हो। यानी मुझे डिवाइस के फिंगरप्रिंट स्कैनर और काफ़ी बढ़िया एंड फास्ट लगा।
इसके अलावा फेस अनलॉक भी देख सकते हो, ये भी काफ़ी बढ़िया तरीके से काम करता है, डिवाइस को अनलॉक कर देता है। यानी ये जो स्मार्टफोन है ये सिक्योरिटी के मामले में भी काफ़ी बढ़िया स्मार्टफोन मुझे लगा। अब चलिए कैमरा स्पेसिफिकेशंस के ऊपर बात करते हैं। इस डिवाइस में आपको यहाँ पे बैक में देखने को मिल जाता है ट्रिपल रियर कैमरा, थर्टीन मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा है। इसके अलावा यहाँ पे डेप्थ सेंसर के लिए two megapixel and macro lens के लिए टू मेगापिक्सल, यानी thirteen plus two plus two megapixel का ट्रिपल रियर कैमरा दिया गया है, bokeh effect super macro mode. इसके अलावा इस डिवाइस के साथ यहाँ पे ten eighty P thirty F P S पे वीडियोज रिकॉर्ड कर पाओगे। और डिवाइस के यहाँ पे जो फ्रंट फेसिंग कैमरा वो है वो है एट मेगापिक्सल का फ्रंट फेसिंग कैमरा। और कुछ कैमरा सैंपल इसी डिवाइस के साथ मैंने यहाँ पे क्लिक किया है, देख सकते हो। सेल्फी के मामले में इतना कुछ बेटर नहीं है, लो लाइट कंडीशन में ये ठीक ठाक परफॉर्म करता है, लेकिन आउटडोर कंडीशन में या डे लाइट कंडीशन में ये डिवाइस काफ़ी बढ़िया फोटोग्राफी के मामले में है। और, और फर्स्ट इंप्रेशन में मुझे डिवाइस की जो कैमरा क्वालिटी है वो काफ़ी हद तक पसंद आया है। और डिवाइस में थोड़ा बहुत इंप्रूवमेंट होना चाहिए था डिवाइस के कैमरा में, जैसे कि प्रो मोड कम से कम 48 मेगापिक्सल का होना चाहिए था, लेकिन डिवाइस में thirteen plus two plus two megapixel का ट्रिपल रियर कैमरा दिया गया है और 8 मेगापिक्सल का फ्रंट फेसिंग कैमरा। और डिवाइस की जो प्राइस है twelve thousand nine hundred ninety rupees यानी ऑलमोस्ट थर्टीन थाउजेंड का डिवाइस है। उस हिसाब से देखा जाए तो कहीं ना कहीं एक बढ़िया स्मार्टफोन है वीवो की तरफ से आपको मिल रहा है तेरह हज़ार में, इतना बढ़िया प्रोसेसर के साथ में, और आपको अच्छा खासा गेमिंग एक्सपीरियंस भी मिल जाएगा Y20G में। तो अगर आप इस डिवाइस को परचेज करना चाहते हो तो डेफिनेटली वीवो का कोई भी स्मार्टफोन लेना चाहते हो थर्टीन थाउजेंड फिफ्टीन थाउजेंड के आसपास में, तो Vivo Y20G आपके लिए एक बहुत ही बढ़िया चॉइस रहेगा और इस डिवाइस को आप परचेज कर सकते हो। याद रखिएगा Vivo Y20 से बेटर यहाँ पे Y20G है, क्योंकि Y20 जो स्मार्टफोन है उसमें मीडियाटेक के लिए पी थर्टी फाइव या फिर फोर सिक्सटी स्नैपड्रैगन दिया था, लेकिन इस डिवाइस में जी एट्टी प्रोसेसर मिलता है, जिसके कारण ये जो डिवाइस है ये बहुत ही बढ़िया रहेगा आपके लिए Vivo Y20G। तो यही है दोस्तों Vivo Y20G की Unboxing और इस डिवाइस के बारे में। उम्मीद है आपको वीडियो जरूर पसंद आया होगा। अगर वीडियो, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया नीचे दिए गए रेड बटन को क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा। तब तक के लिए bye bye, take care and जय हिंद।